Welcome to Academio friends. दोस्तों हम यहाँ पे बेसिकली आपके बीच आज एक टॉपिक्स को लेके आ गए हैं, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। Pulmonary artery one video one topics में हम यहाँ पे आपके बीच ये लेके आए हुए हैं, ठीक है। तो पल्मोनरी आर्टरी को हम इस वीडियो में पूरा कवर करेंगे। पल्मोनरी आर्टरी है क्या, breathing and exchange of gas, ठीक है, ये इसका कंप्लीट टॉपिक है, breathing and exchange of gas pulmonary volumes का, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी का, ठीक। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Pulmonary Volumes क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि पल्मोनरी आर्टरी को, वॉल्यूम्स को मेजर किससे किया जाता है, ठीक है। तो Pulmonary Volumes को हम लोग मेज़र करते हैं, ठीक है, that can be measured by an instrument called spirometry, ठीक है। स्पायरोमेट्री से हम इसको मेज़र करते हैं, ठीक है। जो breathing rate होती है हम उसको स्पायर, स्पाई, स्पायरोमेट्री से मेजर्ड करते हैं, उससे नापते हैं, ठीक है। चलिए, during normal respiration the amount of air are the going to inhale, inhale means ऊपर चढ़ना, द, फिर से देखिए, during normal respiration the amount of air that are going to be inhale, inhale means ऊपर चढ़ना, and amount of air that are going to be exhale, exhale means नीचे आना, ठीक है, that is called tidal volume. Tidal volume, tidal volume, tidal volume कितनी होती है, पचास एम एल, ठीक है, पचास एम एल, ठीक। देखिए इसका कहने का मतलब ये है कि जो हम लोग सांस, आप इस ग्राफ के जरिए समझिए, ठीक है। ये देखिए हम लोग नॉर्मल ये सांस ले रहे हैं, ठीक है, ये हम लोग नॉर्मल सांस ले रहे हैं, ठीक। ये इसको कहते हैं इनहिज और इसको कहते हैं एग्जिट, ठीक है। यही हम चीज़ बोल रहे हैं, समझ रहे हैं आप हम क्या कह रहे हैं। इसको कहते हैं इनहिज और इसको कहते हैं एग्जिट, मतलब ये ऊपर चढ़ रहा है तो इनहिज और ये नीचे आ रहा है तो एग्जिट, ठीक है। हम ये बात कर रहे हैं इनहेल और एक्सहेल की, ठीक है। इनहेल और एक्सहेल की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर चढ़ा तो ये इनहेल हो गया, ये एक्सहेल हो गया, ठीक है। इसी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इसका जो टोटल वॉल्यूम होता है वो 500 एम एल होता है, ठीक है। हम सांस लेते हैं तो ऐसा तो नहीं कि पूरी जो एयर होती है, पूरी एयर जो होती है वो हमारे फेफड़े में चली जाए। कुछ क्या रहती है कि स्पेस, जो एनाटॉमली डेड स्पेस होते हैं, जो हमारे नर्व होते हैं, जो जिनसे हम लोग सांस लेते हैं, गैसेस एक्सचेंज करते हैं, कुछ नली में भी रहते हैं, तो वो डेढ़ सौ एम एल तो नली में रह जाते हैं, इसे कहते हैं डेड स्पेस, ठीक है। तो हम लोग 500 में से माइनस डेढ़ सौ कर देंगे तो कितना बचेगा, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ हम लोग क्या करते हैं, साढ़े तीन सौ एम एल एयर एक्सचेंज हम लोग करते हैं, ठीक है। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है, ढाई सौ एम एल होता है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है, एक हज़ार से ग्यारह सौ एम एल होता है। और रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है, ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल होता है, ठीक है। हम इस ग्राफ के जरिए समझते हैं। ये है आपका रिजर्व वॉल्यूम। रिजर्व वॉल्यूम ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल होता है, ठीक है। ये है वाइटल कैपेसिटी, ये है inspiratory reserve volume. Inspiratory reserve volume कितना है, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना है, ढाई सौ एम एल है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ढाई सौ एम एल, ठीक है, ढाई सौ एम एल हो जाएगा, ठीक है। और expiratory reserve volume, expiratory reserve volume हम लोग कहते हैं इतने को, ठीक है, इतने को हम लोग कहते हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है। तो ये कितना होता है आपका, एक हज़ार से एक ग्यारह सौ, ठीक है, एक हज़ार से, सॉरी, एक हज़ार से ये इतना होता है ये, तो ये होता है एक हज़ार से ग्यारह सौ, ठीक है। ये होता है आपका E R V. E R V means expiratory reserve volume, ठीक है। आप इस ग्राफ के जरिए समझिए। तो हम, और ये जो ये पूरा है इसी को कहते हैं हम लोग वाइटल कैपेसिटी। ये आपका है वाइटल कैपेसिटी, ये आपका, ये हम लोगों ने सांस लिया, ये तो नॉर्मल सांस चल रही है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, हम लोग तेज़ से सांस लेते हैं, जब दौड़ के आते हैं कहीं से तो हम लोग की सांस अचानक से एकदम हम लोग तेज़ लेते हैं, फिर अचानक से हम लोग नीचे छोड़ते हैं, ठीक है, यही चीज़ है, ठीक है। ये नॉर्मल सांस है। टाइडल वॉल्यूम ये कितना है, टाइडल वॉल्यूम 500 है। ये, ये देखिए, यही हम समझा रहे थे, टाइडल वॉल्यूम ये आपका इतना जो है ये टाइडल वॉल्यूम है, ठीक है। ये ऊपर उठा, ठीक है, ये इतना ऊपर उठा, ये है आपका इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये नीचे आया, ठीक है, ये नीचे आया तो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यही कह रहे थे I R V और ई आर वी, ठीक है, यही हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। I R V कितना है, पच्चीस सौ एम एल, और ई आर वी कितना है, एक हज़ार, एक हज़ार से ग्यारह सौ एम एल, ठीक है। और ये अगर यही हम लोग पूरा मिला देते हैं, यही हम लोग पूरा मिला देते हैं तो ये आ जाती है आपकी वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी में रिड्यूस, रिड्यूसल वॉल्यूम शामिल नहीं होता, ये ध्यान देंगे, रिजर्व वॉल्यूम वाइटल कैपेसिटी में आपका शामिल नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब हम कुछ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं।
So the volume which can not be measured by spirometry, spiro, spirometry जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो किस चीज़ को नहीं मापता हमारे breathing rate में, तो वो रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है, रिजर्व वॉल्यूम को नहीं नापता है और F R C, F R C को नहीं नापता है, एफ आर सी, ठीक है। एफ आर सी हम लोग किसे कहते हैं, तो एफ आर सी कहते हैं ई आर सी को, ठीक है। E R C means inspiratory reserve volume, inspiratory reserve volume और रिजर्व वॉल्यूम को नहीं नापता है। ध्यान दीजिए, स्पायरोमेट्री जो होता है जिसमें रिजर्व रिजर्व आ गया उसको नहीं मापता है breathing rate में। breathing rate में इन दोनों की जो वैल्यू होती है उसको छोड़ के ही मापता है। मतलब जितना फेफड़े में हमारे सांस रहता है और जितना नली में हमारे सांस रहता है उन दोनों को breathing rate में काउंट नहीं किया जाता। आप इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब हम आते हैं रिस्पायरेटरी इंडेक्स कैपेसिटी पे। रिस्पायरेटरी इंडेक्स कैपेसिटी क्या है? The smallest volume, smallest volume, सबसे छोटा वॉल्यूम हम लोग किसे कहते हैं, तो सबसे छोटा वॉल्यूम हम लोग कहते हैं टीवी को, ठीक है। टीवी मीन्स टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम को सबसे हम लोग छोटा जो है वॉल्यूम कहते हैं। टाइडल वॉल्यूम की वैल्यू कितनी होती है? 500 एम एल, ठीक है, 500 एम एल होती है, ठीक है। म्यूचुअल वेंटिलेशन रेट कितना होता है? TV into breathing rate. TV है कितना? 500, breathing rate कितना है? 12, इक्वल टू कितना आ गया? 600 एम एल पर मिनट। 600 एम एल पर मिनट जो होती है वो म्यूचुअल वेंटिलेशन रेट होती है, ठीक है। अब एल्वियोलर वेंटिलेशन रेट कितनी हो गई? एल्वियोलर वेंटिलेशन रेट जो आपकी होती है वो होती है air exchange into breathing rate. Air exchange कितना है, हमने यहाँ पे आपको बताया था। एयर एक्सचेंज ये देखिए, ये है आपका एयर एक्सचेंज है साढ़े तीन सौ, ठीक है। एयर एक्सचेंज कितना है? साढ़े तीन सौ। जो टाइडल वॉल्यूम होता है पाँच सौ, पाँच सौ में से जितना नली में आपकी एयर रह गया उसको डेढ़ सौ, डेढ़ सौ को हम लोग माइनस करेंगे, पाँच सौ माइनस डेढ़ सौ, तो हम लोगों का कितना आ गया? साढ़े तीन सौ एयर एक्सचेंज आ गया, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एल्वियोलर में साढ़े तीन सौ इंटू बारह कर दिए तो बयालीस सौ एम एल पर मिनट आपका एल्वियोलर वेंटिलेशन रेट आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये छोटी सी वीडियो में आपको समझ में आ गई होगी Pulmonary Volume क्या है। Pulmonary Volume, Pulmonary Volume को हमको हम लोग किससे नापते हैं, तो स्पायरोमीटर मीटर से नापते हैं, स्पायरोमीट्री, ठीक है। जो एनाटॉमिकली डेड स्पेस होता है वो डेढ़ सौ एम एल का होता है। टाइडल वॉल्यूम कितना होता है? पाँच सौ एम एल का होता है। एयर एक्सचेंज हम लोग का कितना होता है? साढ़े तीन सौ एम एल का होता है। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है? ढाई सौ एम एल होता है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है? ग्या-, एक हज़ार से ग्यारह सौ एम एल होता है। रिजर्व वॉल्यूम कितना होता है तो ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल होता है, ठीक है। ये है आपका ग्राफ, हम, हमने इसको अच्छे से समझाया, आप वीडियो पॉज कर करके अच्छे से पढ़िए। ये है टोटल लंग कैपेसिटी, इतना मतलब जो होता है वो लंग का पूरा कैपेसिटी होता है, ठीक है। ये है वाइटल कैपेसिटी, ठीक है। ये है reserve volume, expiratory reserve volume, inspiratory reserve volume. ये हम लोगों का नॉर्मल ब्रीदिंग चल रही है, कभी-कभी दौड़ के आते हैं तो सांस तेज़ी से लेते हैं तो ये वाला है, और सांस तेज़ी से छोड़ते हैं तो ये वाला है। हम लोगों ने सांस तेज़ी से लिया तो ये सांस तेज़ी से लिया तो हम लोगों ने ये इतना बढ़ा, ठीक है, और सांस तेज़ी से छोड़ा तो इतना बढ़ा, यही है आपका, ठीक है। सांस तेज़ी से ले रहे हैं तो इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, सांस तेज़ी से छोड़ रहे हैं तो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है। और इन तीनों को मिला दिए total tidal volume, inspiratory reserve volume और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम को, तो हमारी आ गई वाइटल कैपेसिटी, और रिजर्व वॉल्यूम को भी ऐड कर दिए तो आ गई टोटल लंग कैपेसिटी, ठीक है। और ये है आपका स्पायरोट्रोमेट्री किस, किसको नहीं नापता है तो रिजर्व वॉल्यूम और यहाँ पे एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है, ई आर सी, सॉरी यहाँ पे एफ की जगह ई होना चाहिए, तो ई आर सी और आर वी को नहीं नापता, रिजर्व वॉल्यूम और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, मतलब जिसमें रिजर्व रिजर्व आ गया उसको स्पायरोट्रो, स्पायरो, स्पायरेट्रोमेट्री नहीं नापता है, ठीक है। चलिए ये आपने, हमने आपको समझा दिया रिस्पायरेटरी इंडेक्स कैपेसिटी। सबसे छोटा वॉल्यूम कौन सा होता है तो वो होता है टीवी, टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। मिनटुअल मिनटुअल वेंटिलेशन रेट कितना होता है तो वो 600 एम एल पर मिनट होता है तो, और एल्वियोलर वेंटिलेशन रेट कितना होता है तो वो बयालीस सौ एम एल पर मिनट होता है, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए शेयर करके सब्सक्राइब। मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।